आज सुभे अपने कपड़े साही गर रहे थे तो बलेजर दिखाई दिया खाला कि पहनते कम है और के इसले लिए पहना जाता है लेकिन शौक भी नहीं है पहनने का तो उसको सही करने लिए तो उसके पॉकिट में हाट डाला तो एक सुखा हुआ गुलाब मिला गुलाब जरू सुखा था लाल से काला हो चुगा था इन कहीं न कहीं यादे जो होती है वो ताजा हो जाती है वो लम्हा वो याद आपके आँखों पर सामने से गुजर जाता है वो गुलाब जब किसी ने आपको दिया होगा तो वो क्या मनजर होगा यादे होता है ना कभी-कभी किताबों में यह अंजाने-अंजाने में कुछ डगरा जाता है जो आप को कहीं न कहीं हिला देता है किसी की याद दिला देता है Hi Hello and continue कैसे है वड़या शभी है reasoning का second part है यह reasoning का पहला part आपने नहीं देखा है अज ए ससे MTS के लिए preparation के लिए पहला part नहीं देखा है तो please do watch नीचे मिल जाएग आपको strategy क्या है MTS clear करने के लिए उसका वीडियो मैंने बना रखा है नीचे आपको मिल जाएगा books कौन सी आपको ज़रूरत की है वो भी आपको नीचे मिल जाएगा कोई कह रहा था कि सर गाही का full form क्या है दोस्त गाही का full form बता देंगे तो फिर गाही education मेरा है क्या जाएगा suspense बने रहने दीजे मेरा नाम गौरव है आपको मैं बता चुका हूँ जी ए यह जो जी ए है ना इसका नाम गौरव है HI का rights मेरे पास नहीं है देंका नाम disclose कर सकूँ ठीक है फिलाला आप इतना समझो फिर आपके बात करेंगे प्लीज चैनल को subscribe कर लिजे अगर आप तक को subscribe नहीं किया है प्लीज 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 तो subscribe गाही education और हम ऐसा जूड़ना चाहते है तो facebook पे आ सकते है गाही EDU के नाम से मैं वहां मिल जाओंगा पड़ा ही मिलूँगा आपको ठीक है प्लीज सब्सक्राइब कर लिजे और चलिए जदा बखवास नहीं करेंगे सब्सक्राइब करने जड़ा बड़े बड़े नहीं रखेंगे चोटे रकारें पहला वीडियो थोड़ा सा 15 मिटे रका है हर कोई वीडियो रिजनी के तीन वीडियो तीन पर्ट में कर रहे हैं है दूसरा पर्ट है कोशिच करने पंदा से बीच मिट से जदा ना ले चलिए चलिए, वन डाइग्राम से question आते हैं, वन डाइग्राम से इस तरह का आपको relation इसमें create करना है, relation बताना है, जैसे loin, fox और carnivores, carnivores, वरस में relation क्या बनता है, loin, share, fox, loombi, carnivores मतलब जो मास खाते हैं, उनमें relation क्या बनता है, देखे, LOEMा और FOX में तो कोई relation बनता नहीं है लेकिन अगर इन दोनों को ये कार्निवोरस के तहट आते हैं डोनों मासाहरी होते हैं तो कहीं नखा, relation ये बनता है ये बन गया कार्निवोरस पूरे इसके तहट, LOEM और FOX दोनों आते हैं इस तरह की question आते हैं option c is the right option ठीक है इस तरह के आपको draw करके आपको दिया गया हुआ when diagram type का तो आपको इनका relations create कर रहा है और आपको बताना होता है ठीक है इस तरह के question एक से दो question आपको exam में मिल जाएंगे चलिए समझ में आरी बात कैसे क्या करना है ठीक है अगला दिखते है अगला क्या कह रहा है manager है labor union है labor union है और labor worker है तीन लोग का relation बताना है देखिए workers के worker किसके अंदर आएंगे labor union के अंदर आएंगे labor का union के अंदर आएंगे और यह दोनो manager के अंदर आजाएंगे ठीक है एक possibility यह बनती है एक possibility यह बनती है कि worker जो है labor union के अंदर जरूर आएंगे लेकिन manager से कोई तालुक नहीं है इन दोनों का एक possibility यह भी बनती है ठीक है दो पहली है दूसरी possibility यह दो possibility बनती है हाला कि यह दोनों option हमाँ पास हैं देखे इस तरह की confusion बहुत बनती है exam में आप बैटेंगे तो आप दो मिनटे पागल हुझाएंगे कि अब क्या करें क्या करें क्या करें इसको लगाएं कि इसको tick करें ठीक है तो कही न कहीं आपको right option चुनना बहुत ज़रूरी है और कहीं न कहीं examiner's के point of view से आपका दिमाग जो है वो match करना ज़रूरी है तो कहीं न कहीं labor union worker जरूर labor union के अंदर आएंगे लेकिन manager से कहीं न कहीं थोड़ा बहुत तालुक नहीं बन पा रहा है ठीक है manager तो एक अलग चीज होगा is the right option ठीक है हाला कि manager के under इस अजाएंगे लेकिन कहीं न कहीं manager थोड़ा सा आपको odd लग रहा है यहाँ थोड़ा सा odd है db आप select कर सकते हैं लेकिन मेरे खाल से a यहाँ पर right option होना चाहिए ठीक है इस तरह की question आते हैं आगे समझें चलो आगे बढ़ेंगे mirror image और paper folding के question हम लोग देख लेते हैं देखो यह है paper folding के question paper को fold किया जाए और कुछ cut किया जाए तो क्या बनता है इस तरह की question आते है for example अगर आपके पास है आपको वहाँ पे paper है तो paper को ऐसी fold करके आप cut कर सकते हैं देख सकते हैं ठीक है अगर नहीं होता है तो इक चीज़ देखे यह गोला है ठीक है इसको एक बार मोड़ा गया ठीक है फिर उसको यहां से मोड़ा गया यह करा छाए यह ओपर ऑफोड़े रहे治द अगर इसको चार बार खोलेंगे ठीक है इसी को गोलेंग Finnish हम चार बर खोलें ठीक है ठीक से बना नहीं अगर इसी को चार भाग करेंगे तो यह कहीं नहीं गुला बनेगा वर्ण ट्री फोर ठीक है इक चीज़ मैं आपको ट्रिक बता रहा हूं कैसे कैसे आप option identify कर सकते हो ठीक है चार बर मतलब यह जो cut मारा गया यहां पर यह cut जो लगा है यह कहीं नहीं 4 बर नहीं बनेख इसको इसे डाउ करिए यह बना यह बना फिर यह बना फिर यहां बना ठीक है, identify करना होता है आपको, पेपर फोल्ड करके cut मारा जाता है, cut किया जाता है, उसको पेपर को फिर खोला जाए, तो क्या आकरिती बनेगी, क्या design बनेगा, वो आपको identify करना होता है, इस तरह की question, sorry, एक से दो आपको मिल जाएंगे, एक से दो question हमेशा हर exam में आपको मिल तो करना क्या है, अगर paper आपके पास है, वहाँ पे exam paper, extra paper आपके पास है, हलाकि रफ पेपर आप नहीं मिलता है, आपको offline paper है, तो आपको रफ पेपर नहीं मिलेगा, लेकिन फिरहाल आप इसको थोड़ा सा, थोड़ा सा moderate थोड़ा सा कोशिश करेंगे, इसको कर पाएंगे, mirror image में, trick कहां पर है, मिरे जिए में आपको trick trick बता देता हूँ, करना क्या होता है, यह जो बना हुआ है, इसी को आप जो paper मिला है, उसी पर एक, for example, ऐसे है, ठीक है, इसमें क्या करना है, बस यह जो आकरिती बनी है, इसी को आपको बनाना है, लेकिन थोड़ा सा dark, थोड़ा आपको page मिलता है, उस page इसको directly यहाँ पर pen से इसको draw करिए, इससे draw कर दीजे, और palette के देखिए, पीछे आपको जो page के पीछे जो image बनके आएगी, वो कहीं ना कहीं, क्या होगी, mirror image होगी, ठीक है, इसके लिए sketch pen का इस्तमाल किया जा सकता है, cheating का दरीका, चलिए, paper folding कैसे कर सकते हैं, इस दो question आने है, उनको ज्यादा दर practice करेंगे, तो आप ज्यादा tackle कर पाएंगे, ठीक है, चलो, एक pattern यह भी होता है, इसमें sign fill करना होता है, कहने का मतलब यह है कि यह जो string लगे हुए है, यहाँ पर यह sign fit करने हैं आपको, और आपको equation यह सही बनानी है, for example, अग 9, string, 7, string, 2, string, 3, string, 10 है, तो इस string जगा पर पहले पर plus रखिए, 9 plus 7, और दूसरे में minus रख देते हैं, तीसरे बाले में 2 रख लेते हैं, और इसमें 10 रख लेते हैं, क्या यह 10 बन रहा है, क्या satisfy कर रहा है, 9 16 हो गया, minus 2 into 3, 16 यह कितना जाएगा, 6, क्या equal to 10 बन रहा है, बिल असलब है, यह option सही है, ठीक है, string की जगा पर, जो string है, उसकी जगा पर आपको replace करना है, क्या, यह sign, जो sign दिये गया है, यह sign जो दिये गया है, यह option में, a, b, c, d में, put करना है, और देखना है, equation, कौन सी equation, जो है, वो आपकी correct, सही बन रही है, वही आपका सही option होगा, ठीक क्या कह रहा है, यहां करते हैं, plus की जगा पर आपको divide रखना है, और minus की जगा पर आपको into रखना है, into की जगा पर minus रखना है, और divide ही जगा पर plus रखना है, इस equation में, जो equation आपको दिये है, 35 क्या दिये है, plus 7, minus 5, यहां पर divide है, यहां mistake है, यहां divide है, 5 into 6, ठीक है, अब replace कर प्लस को यहाँ पर क्या रखना है उमको डिवाइड रखना है 35 divided by 7 ठीक है माइनस की जगा आप क्या रखना है इंटू रखना है इंटू 5 ठीक है डिवाइड की जगा पर क्या रखना है प्लस रखना है प्लस 5 और इंटू की जगा पर क्या रखना है हमको कहां गया into minus रखना है minus 6 इसको solve करना है आपको solve करके जो answer मिलेगा वही आपका answer 35 यहां कर लेते हैं 35 divided by 7 into 5 plus 5 minus 6 यह 5 time रहेगा 5 into 5 plus 6 minus 6 यह 25 आ जाएगा यह minus बना जाएगा इसको solve करेंगे क्या जाएगा 24 बस क्या करना है आपको sign को replace करना है जैसे plus को denote करना है divide से जहां यह sign दिये गया है इनको वापस replace करना है और यहां पर string में sign भरने है और आपको सही question find करनी थी ठीक है चेलो आगे बढ़ेंगे हां dictionary वाले आते हैं दो तरह की question होते है dictionary में पहला part यह है पहला type यह है dictionary आपको देखनी आती है उस तरह की question आते है arrange करने वाले आते हैं पहले यह pattern लेख लेते हैं क्या कह रहा है from the given alternative select the word which can be formed मतलब अगर हम dictionary के word निकाले और कुछ एक word बनाए यह जो word दिये है न यह dictionary जो लिखा हुआ है इससे एक निकाले और कुछ word बनाए तो क्या उनसा word हमाँ पास बन सकता है can be formed औग cannot be formed doing Lotus करने और के न बीफरों हम दिखा रहें यहां पे देखें पहला B daher here जी नहीं बाईनरी नहीं बन सकता है तो B혈नरी नहीं बन सकता पहली चैनल होग Está legal डेयर सकता है डिह हमाइपास ऐ हमाई पास है ठीक है कि ए हमाई पास है हाँ हमाई पास है आई हमाई पास है, जी हाँ, आई भी हमाई पास है, आर हमाई पास है, आर भी हमाई पास है, यह वर्ड बन सकता है, डिशनरी वर्ड से हम डियरी वर्ड बना सकते हैं, अडिशनरी नहीं बना सकते हैं, क्योंकि यहां पर डबल डी है, हम आपर डबल डी नहीं है, नेशन नही होगा यहां лиोगा क्योंकि यहां पर आप नहीं बन सकता है यहां यहां ऑना आपकास है और दो Kyle इस वर्ड से इस वर्ड आपको दिये गए हैं डिशनरी में से कौन-कौन से वर्ड मिला के आपका कोई वर्ड बनता है जो आपके option में दिखता है cannot be form लिखा होगा कोई एक वर्ड होगा जो नहीं बन रहा होगा बाकी सारे बन रहा होगा इसी तरह के इस इसले में एक और question आता है यह dictionary वाले arrange करने होते हैं इनको arrange करने होते हैं पहले वी ए क्या है ठीक है वी ए सम्में है अब उसके बाद देखिए उसके बाद ए यह में एक हाल से पहला होगा यह भी तो है ठीक है पहला दूसरा बी एन ए तीसरा D होगा दी ए फॉर्थ हो जाएगा फिफ्थ हो जाएगा बसता क्या है तीसरा 1 2 4 5 3 1 2 4 5 3 Suze the right option कैसे किया मैंने देखें डिश्ने ही देखनी आती है आपको बस by करना है अगर आठिश्ने आ आपको देखनी ही आती है बस इंस word को arrange करना है यह word पहले आएगा फिर यह word आएगा dictionary में, फिर आपके पास yellow word मिलेगा, फिर आपको चोथा word मिलेगा, ये मिलेगा, फिर उसके बाद आपको yellow word मिलेगा, फिर सबसे last में ये मिलेगा, ठीक है, B, A, N सम्में है, उसके बाद क्या आता है, उसके बाद A आना चाहिए, आपको बस यहाँ पर A है, जी हाँ, यहाँ, य बस उनी को ऐसे करना है और उनको अरेंज कर लेना है ठीक है कुछ नया नहीं है इसमें ठीक है चलो आगे बढ़ेंगे चलो कुछ और एगवार रेंग और जैशाएं सोहन रांग 7 फ्रॉम दे टॉप लेख्या यहां पर है थीध्यूसिक पर फैंटे फिर्फ यहां पर है यहां पर है ट्लै आप कितने लोगों हों गई के नीचे हैं ठीक है कितने लोग हैं 6 प्लस 1 प्लस 24 कितना हो गया 25 6 31 ठीक है simple है 7 पे है तो 6 लोग उपर है bottom से 26 पे है 26 पे है मतलब यह 26 या 25 लोग होंगे इसको फिर से कर लेते हैं एक मिनिट देखो सोहन इस 7th from the top मतलब टॉप से अगर बात की जाए तो सोहन यहां कहीं है ठीक है 7 पे है यह 7th पاجेशन प्लक इससे पहले कितने 6 लोग हैं ठीक है ठीक है अगर bottom से बात की जाए तो 26 प white लेकिन इसके नीचे कितने लोग है 25 लोग होंगे अब जोड़ लिज़े 6 प्लस सोहन सोहन को कभी calculate नहीं करेंगे सोहन को वही रहने देंगे उस सोउन सेवन्ज्जिशन पे है उससे पहले 6 लोग है बौटम से 26 पोजिशन पे है उससे पहले 25 लोग है छे प्लस सोहन प्लस 25 ठीक है चलो इस तरह की बहां रैंकिंग वाले भी आते हैं उसके लावा ये यह थोड़े से important है, क्योंकि यह होता है time taking, ठीक है, time taking कैसे, आप देखो, 16 दिया है, 4 दिया है, 4 दिया है, और 81 दिया हुआ है, 3 दिया हुआ है, और 27 दिया हुआ है, यहाँ पर x find करना है, 25 है, और 5 है, यह practice आएगा, बहुत जादा practice करें तब आप, देखो, आपको 16 दिख हुआ है, यहाँ बड़ी डिजेट देख देख दी, 10 चोटी, क्या होगा, 125, 4 इंटो 4, 16 है, 27 दिया होता है, 25, 5 जा, 125 होगा, अगर आप इस पर ज्यादा practice करेंगे, उतना ज्यादा आप identify कर पाएंगे, ठीक है, इस सिफाव से practice से आएगा, इस तरह काई question और लेंगे हम, तो आपको समझ में आएगा, देखो इस तरह का, यह जो आते हैं पैटन वाले, यह थोड़ा से difficult होते हैं, कही ना कहीं आपको, अगर आप 10-15 सेकंड में आप identify कर लेते हो, तो करना उसमें उलजने की ज़वत नहीं है, ठीक है, यहाँ पूछा है, एक्स क्या होगा यहाँ ठीक है, देखो इस तरह का पैटन दिये होआ है, पूछा है कि यहाँ बीच में क्या आना चाहिए, तो आप कैसे पता करोगे, शुरू के दो डाइग्राम देखके, कैसे, 7 यहाँ कैसे आया, जो पता करना है, बस वही इस समय देखो, 4 यहाँ कैसे आया, 7 कैसे आया, 81 दिख ठीक है, क्या कर सकते हैं, इसमें, देखो करना क्या है, 81 divided by 9, ठीक है, प्लस 3 माइनस 5, यह है पैटन, ठीक है, 9 बर गया, 9 प्लस 3 माइनस 5, क्या यह 4 बनता है, 7 बनता है, यह बिल्कुल बनता है, यह पहला वाला, 64 divided by 8, प्लस 2 माइनस 6, plus 2 minus 6 ठीक है plus 3 minus 5 यह 8 बार जाएगा 8 plus 2 minus 6 equal to 2 क्या 4 बनता है यह जाएगा 10 minus 6 4 बनता है similarly इसको भी ऐसी करेंगे 49 by 7 ठीक है plus 4 minus 5 7 बार जाएगा 7 plus 4 minus 5 कितना जाएगा 11 11 minus 5 7 11 minus 5 7 नहीं होगा 6 होगा ठीक है, आगी बात समझ में, और यह pattern कहीं न कहीं आपको उल जाएंगे exam में, मैं बता रहा हूँ, अगर आप practice नहीं करेंगे, तो कहीं न कहीं, इस pattern में आप जितनी जल्दी solve करने कोशिश करेंगे, उतना ही time आपका consume कर लेगा, इसलिए क्या करना है आपको practice करना इस पर, ख उसी single में एक और है, pattern वले, थीन question में ले लिए है, जहां पर बड़ी disease आई जैसे है, 36 से 72 है, तो बस उपर देखी क्या multiple हुआ है या addition हुआ है, यहाँ 9, 11, 11 तो नहीं है, लेकिन 6 3 जा into 2, 18 2 जा 36, यह तो आ गया, 4, 6, 3, उस क्या 72 बन रहा है, 24 ती जैस स्वेंटी बन रह या 5 x 5 x 4 किया करेंगा 5 x 25 x 4 x 100 प्रदुने Double ऐत्Regस एतना जगदा प्रक्षिस करेंगे उत्ना जगदा इन कोशनों पे आप टेकल कर पाएंगे उत्ना जगदा कमांड कर पाएंगे चलिए एक डिर्फशन गया, यहracon हो गया, यह इसी सफ़र हमने लिया है, चलो,राम walk 10 Met Toby South from his house, हमेशा house उसका यहां से ले लो, 10 Met Crim यहां अढर गया, 10 Metrec, ठीक है, फिर आगे का turn left, left turn होगा इधर side में, left इधर turn होगा, और 25 walk किया उसे, ठीक है, इतना समझ में आया, फिर again turn left, और 40 walk किया उसने, यह पूरा 40 walk किया 10 यह था, 30 यह हो गया ठीक है, कहीं यहाँ पर आ गया ठीक है, चलो then 10 right, right 10 हुआ और 5 to reach this school 5 चला और यहाँ school इसका यह आ गया, क्या गया रहा है, in which direction घर यह है, school यह है यह कौन सा direction है North East North East direction में उसका school है ठीक है, इस तरह के questions भी आते हैं, और एक question आएगा 100% और आप अराम से solve करो, और ऐसा कुछ लग नहीं रहा है कि आपको difficult कुछ लगता है मुझे तो नहीं लग रहा है कुछ difficult days में simply आप जैसा question कह रहा है, बस वैसे pattern बनाते चले जो, आपका answer आ जाएगा चलो, इस video को यहाँ wind up करेंगे, ज्यादा लंबा नहीं रखेंगे हम वो सारे question दिखाने की कोशिश कर रहे हैं जो MTS में आप से पूछे जाएंगे, reasoning section में उनको आप देखो कैसे tackle करते हैं, क्या कौन-कौन से question most expected है और किस पे आपको ज्यादा practice करनी है वो सब कुछ हम यहाँ पे wind up करने की कोशिश कर रहे हैं जिससे आपको advantage मिलेगा MTS में ठीक है, फिला इस video को wind up करते हैं, reasoning section का 3 पार्ट जल्दी-जल्दी जल्द जल्द आने की कोशिश करेंगे प्लीज, अगर आप subscribe नहीं किया है, तो do subscribe और बाइ